मथूरा में नैशनल हाइवे 19 पर बने पुश्पांजिली उकुवन ओवर ब्रज में घोचाले की गंध आना शुरू हो गई है निर्मार की करीब दो साल बाद फ्लाइओवर में जगे जगे से दरारे पढ़ने लगी है फ्लाइओवर का प्लास्टर भी जोड़ रहा है फ्लाइओवर बना हुआ है अब ये प्ल जगे जगे से दरार देने लगा है इस फ्लाई ओवर के दोनों तरब किनारों में दरारे आने लगी है यहां तक कि पुल के नीचे भी प्लास्टर लगातार गिर रहा है और फ्लाई ओवर के नीचे भी काफी लंबी दरार देखी जा सकती है इस संबंध में जब शेत्रिय लोगों से बात की गई तोनों ने पुल के निर्माड में लगाई गई सामगरी पर सवार उठाते हुए कहा थोड़े समय में ही फ्लाई ओवर तूटने लगा है यहां होकर गुजरने में डर लगता है कि और इसमें मठी वरी हुई है तो मठी सक गई है तो इस उपर नीचे भी हो गया है देखो कि लेंटर को आप देखावोगे तो यह लैंटर जो है इसमें घैप हो गया है तो इससे कोई जन आनी पड़ी हो यह बारी बांद चलते हैं हाइवे एसे नेश्टू आगरा दिली में रोड है तो यहां से बड़ी बाहन निकलेंगे तो पुछ भी कुछ भी आता हो सकता है यह पुल गिर भी सकता है जो जो आज की दीख रहे हुं मौके पर तो मौके के साफ से यह पुल कभी भी गिर सकता है लोगों को डर है कि कहीं ये फ्रायोवर किसी बड़े हाथसे कारण ना बंग जाए फ्रायोवर का एक हिस्सा ओपर तो दूसरा हिस्सा तकरीबन तीन सेंटीमीटर नीचे हो गया है जो भी रहागीर फ्रायोवर के नीचे से गुजरता है वो दर्ग के साय से होकर गुजरता है बता दे कि जब फ्रायोवर बनकर तयार हो गया थे तो जुनता को सुपूर्द करने के साथ ही सांसद हेमा मालनी ने नैशनल हाइबे 19 और कार्यदाई संस्था के पदाधिकारियों की मौजूदगी में हरी जंडी दिखा कर इस फ्रायोवर को शुरू कराया था फ्रायोवर का सांसद हेमा मालनी ने उधाटन किया था उस फ्रायोवर का प्लास्टर अब लोगों के लिए जी का जंजाल बन चुका है फ्रायोवर के उपर से गुजर रहे वहनों की धमक से फुल के नीचे लगा हुआ प्लास्टर अब टुकडों में नीचे गिरने लगा है इस विशे में जब एनज ए आई के प्रोजेक्ट डिरेक्टर से बात करने की कोशिश की गई तो उन्होंने खुद को मीटिंग में बता कर मामला समझना भी जरूरी नहीं समझा और जानकारी देने से पच्टे हुए नजर आए